नमस्कार दोस्तों, PUBLIC CARRIER YouTube चैनल की तरफ से मैं विनोद आप सभी का मोस्ट वेलकम करता हूं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं, रटने वाले हैं और याद करने वाले हैं उपराष्ट्रपति से संबंधित सभी अनुच्छेदों को। देखिए, उपराष्ट्रपति पद का वर्णन कौन से अनुच्छेद में है, योग्यता उसके लिए क्या चाहिए, ठीक है, और इसके संबंध में जो भी दोस्तों आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट हैं वो इन सभी को दोस्तों हम ट्रिक के साथ में याद करने वाले हैं। तो ट्रिक क्या है ये भी आप सभी को बताया जाएगा। देखिए, उपराष्ट्रपति दोस्तों जो भारत का होता है उसके लिए जो आयु निर्धारित होती है वो 35 वर्ष होती है और वो भारत का नागरिक होना चाहिए, किसी लाभ के पद पर ना होना चाहिए, पढ़ा लिखा हुआ पागल व दिवालिया ना होना चाहिए। देखिए, पढ़ा लिखा होना चाहिए, पागल व दिवालिया नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारे मानक हैं, इनको पूरा करना राष्ट्रपति पद के लिए दोस्तों अनिवार्य है। तो हम याद करने वाले हैं आर्टिकलों को यानी अनुच्छेदों को, वो भी ट्रिक से। तो हम इसमें याद करने वाले हैं 63 से लेकर 17 तक, ठीक है, जो कि राष्ट्रपति आप सभी को मैंने कल पढ़ा दिया है। आज की वीडियो का विषय है उपराष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति कहाँ से कहाँ तक मैंने दोस्तों आप सभी को याद कराया था ट्रिक से, 52 से लेकर 61, और उसके बाद में हम उपराष्ट्रपति पढ़ने वाले हैं और ट्रिक से याद करने वाले हैं 63 से लेकर दोस्तों 70 तक, ठीक है। चलिए देखिए, आपको ट्रिक क्या याद रखना है। उपराष्ट्रपति से अगर आपका कोई आर्टिकल आता है तो उसके लिए आपको ट्रिक क्या याद रखना है, ऊपरी काम निकाल रिक्त पथ पर निर्वहन कर, ठीक है। ऊपरी काम निकाल, ऊपर यानी उप, देखिए उपराष्ट्रपति उप, उप से आपको उपराष्ट्रपति को रिलेट करना है कि भाई उपराष्ट्रपति के लिए हमें ये वाला दोहा याद रखना है। दोहा क्या है, 3 से 4 बार याद रखेगा, आपको 100% याद रहेगा। ऊपरी काम निकाल रिक्त पथ पर निर्वहन कर। देखिए इसका मीन्स आपको समझ, समझाता हूं। ऊपरी काम यानी ऊपर का काम जो है ना उसे निकाल, और फिर रिक्त यानी खाली पथ यानी खाली रास्ते पर निर्वहन कर अपना, गुजर बसर कर अपनी, ठीक है। तो इस टाइप से आपको याद रखनी है, ऊपरी काम निकाल रिक्त पथ पर निर्वहन कर, ऊपरी काम निकाल रिक्त पथ पर निर्वहन कर, ऊपरी काम निकाल रिक्त पथ पर निर्वहन कर। अब आप कहोगे यार ये पागल ही हो गया, नहीं, ये आपको बार बार रिपीट करना है ताकि आपके माइंड में पूरी तरीके से सेट बैठे। अब यहां आपको वर्ड क्या पकड़ना है, देखिए आपको वर्ड पकड़ना है ऊपरी। तो भाई एक एक वर्ड मैं आपको बताऊंगा यहां से। देखिए ऊपरी में आपको उप याद रखना है, री अलग तोड़ना है, ठीक है। काम को आपको अलग याद रखना है, और आपको नी को अलग याद रखना है, नी को और काल को आपको अलग याद रखना है, रिक्त को आपको अलग याद रखना है, पथ को आपको अलग याद रखना है, ठीक है। पर यहाँ पर कांस्टेंट है और निर्वहन को आपको अलग याद रखना है, और ये कर भी यहाँ पर दोस्तों कांस्टेंट है। तो दो यहाँ पर कांस्टेंट हैं और आपको बाद बाकी सारे से मतलब सारे जो शब्द बचे हुए हैं इनका मीन्स आपको याद रखना है। अब मैंने आपको एक एक वर्ड बताया है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें उप की, ठीक है, तो यहाँ पर भी ट्रिक का विश्लेषण नीचे भी है। देखिए उपरी पहला वर्ड था ऊपरी, दूसरा था कयाम काम, नई कयाल है निकाल, ऊपरी काम निकाल। तो देखिए आपको ये तो पता है भाई, एक अनुच्छेद तो आपको याद रखना पड़ेगा भाई आर्टिकल 63, ठीक है, और उपराष्ट्रपति उसमें है, ठीक है। तो आप लोग ये भी याद रखिएगा भाई उप में तीन आ रहा है और 63 में भी देखिए ये भी तीन आ रहा है। आप कहोगे तैंतीस में भी तीन आएगा, तिरपन में भी नहीं। देखिए आपको अंदाजा तो इतना तो जरूर होगा भाई उपराष्ट्रपति कौन से आर्टिकल में है। एक अनुच्छेद आप याद रख लीजिए तिरसठ, और फिर क्रमानुसार लिख लीजिएगा उसको, और फिर इस ट्रिक का विस्तार जो है आप कर दीजिएगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट बैठेगी। अब ऊपरी में भी आपको क्या याद रखना है, तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ आगे भी है। तो ऊपरी आपने अलग अलग लिख लिया, तिरसठ के सामने आपने उप लिख लिया, चौंसठ के सामने आपने लिखा री। तो तिरसठ के सामने उप का मतलब क्या है, भारत का उपराष्ट्रपति। तो कहने का मतलब भारत के उपराष्ट्रपति पद का उल्लेख कौन से अनुच्छेद में है, वो है आर्टिकल 63। कहने का मतलब हमारे संविधान का आर्टिकल 63 ये कहता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। तो याद हो गया आपको, ठीक है। तो भारत के उपराष्ट्रपति का वर्णन कौन से आर्टिकल में, आर्टिकल 63 यानी अनुच्छेद तिरसठ में। अब ये तो हो गया उप का मीन्स री, ऊपरी है ना, ऊपरी रीत से आपको याद रखना है राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ठीक है। तो राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है, उपराष्ट्रपति। कोई भी उपराष्ट्रपति बने, ठीक है, वो ऑटोमेटिकली राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ठीक है। तो आप लोगों को ये चीज याद रखनी है। तो ऊपरी का विश्लेषण हो गया। अब काम, ऊपरी काम निकाल, ठीक है, ऊपरी काम। अब काम से आपको क्या याद रखना है, देखिए काम से आपको याद रखना है राष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर उपराष्ट्रपति के कामकाज। तो राष्ट्रपति का पद अगर खाली है बाय the way किसी कारणवश, ठीक है, किसी कारणवश या तो राष्ट्रपति की दोस्तों जो चुनाव है वो नहीं सफल हो पाया है, या फिर राष्ट्रपति किसी राष्ट्रपति के अपने कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर उपराष्ट्रपति का कामकाज कौन से आर्टिकल में, आर्टिकल 60 कौन से में, 65 में। तो आप लोगों को ये चीज याद रखनी है, ठीक है। तो काम का मतलब है राष्ट्रपति का पद अगर किसी कारणवश रिक्त है, खाली है, तो उपराष्ट्रपति फिर उसकी देखरेख करेगा, ठीक है। अगला देखिए 66 यानी कि नी और काल, ठीक है।
तो ऊपरी काम निकाल, ये है निकाल का मीन्स आपको याद रखना है। निकाल में नी से आपको क्या याद रखना है? उपराष्ट्रपति का निर्वाचन, यानी कि उपराष्ट्रपति का चुनाव, ठीक है। तो उपराष्ट्रपति का जो निर्वाचन कराया जाता है वो किसके आधार पर कराया जाता है? ठीक है, तो आर्टिकल 66 के आधार पर कराया जाता है, अनुच्छेद 66 के आधार पर कराया जाता है, ठीक है। तो आप लोग जानते भी होंगे वैसे उपराष्ट्रपति पद में मतलब जो पद के लिए निर्वाचन कराया जाता है उसमें कौन-कौन भाग लेते हैं दोस्तों, राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य मिलकर लेते हैं, ठीक है। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है। अब निकाल, काल से आपको क्या याद रखना है? उपराष्ट्रपति का कार्यकाल या पदावधि। कहने का मतलब आपको इससे याद रखना है 67 से उपराष्ट्रपति का कितने वर्ष का कार्यकाल होगा, पदावधि, ठीक है। पदावधि का मतलब पद के लिए अवधि, यानी पद के लिए समय कितना रहेगा, तो ये किसके तहत निर्धारित किया जाता है? 67 के तहत दोस्तों निर्धारित किया जाता है, ठीक है। तो आप यहां पर पढ़ लिया ऊपरी काम निकाल, ये प्रॉपर विश्लेषण हो गया। अब रिक्त पथ पर निर्वहन कर, ठीक है, रिक्त पथ पर निर्वहन कर, तो भाई रिक्त से आपको क्या याद रखना है? 68 आर्टिकल के तहत आपको याद रखना है उपराष्ट्रपति की आकस्मिक पद रिक्ति को भरना। भाई आकस्मिक रिक्त पद वो कैसे? देखिए राष्ट्रपति का बाय the way अगर कोई देहांत वगैरह हो जाता है तो ऐसी स्थिति में आकस्मिक पद को भरना, ठीक है, तो भाई राष्ट्रपति नहीं है तो उस पद को भरना है, तो फिर कैसे, किस प्रकार से? तो इस प्रकार से भरा जाएगा आर्टिकल 68 की मदद से उपराष्ट्रपति की आकस्मिक पद को भरना, ठीक है, उपराष्ट्रपति की आकस्मिक पद को भरना। उपराष्ट्रपति नहीं है बाय the way, मतलब उसका डेथ हो जाती है, राष्ट्रपति नहीं उपराष्ट्रपति की डेथ हो जाती है तो उसके पद को भरना, ठीक है। तो रिक्ति से आपको याद रखना है उपराष्ट्रपति अगर अपना कोई त्याग पत्र दे दे या किसी कारणवश उपराष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए तो आकस्मिक स्थिति में उपराष्ट्रपति पद को भरना किस आर्टिकल के तहत निर्धारित है? 68। तो रिक्ति से आपको ये याद रखना है, रिक्ति, ठीक है, ऊपरी काम निकाल रिक्त पथ पर, तो पथ से दोस्तों आपको क्या याद रखना, शपथ, ठीक है, पथ यानी कि शपथ, तो 69 आर्टिकल में उपराष्ट्रपति द्वारा ली जाने वाली शपथ है, ठीक है। देखिए ये ट्रिक आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगी, ये मेरी खुद की बनाई हुई ट्रिक है, ठीक है। तो ऊपरी काम निकाल रिक्त पथ पर निर्वहन कर। तो अब आपसे पूछेगा उपराष्ट्रपति द्वारा ली जाने वाली शपथ किसमें है, कौन से आर्टिकल में? 69 में। अब आ जाते हैं सेवेंटी, सॉरी 79 नहीं है दोस्तों, ये 70 है, ठीक है। तो 70 आर्टिकल क्या कहता है, देखिए इसमें है निर्वहन, ऊपरी काम निकाल रिक्त पद पर निर्वहन कर। देखिए पर जो है वो कांस्टेंट है और कर भी कांस्टेंट है, तो निर्वहन से आपको क्या याद रखना है, देखिए संसद द्वारा अन्य आकस्मिकताओं में राष्ट्रपति के कर्तव्य निर्वहन संबंधी नियम बनाना किसमें, तो ये दोस्तों आप सभी जैसे कि संसद द्वारा अन्य जो आकस्मिक स्थिति होती है हमारी इमरजेंसी की स्थिति में राष्ट्रपति के कर मतलब कर्तव्य निर्वहन संबंधी नियम बनाना कौन से आर्टिकल के तहत है, तो ये 70 के तहत है। तो भाई आपको ये चीज़ याद रखनी।
देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने आपको पढ़ाया था आर्टिकल 63 से लेकर 70 तक। अपना फीडबैक जरूर भेजें, कैसी ट्रिक लगी। आगे भी इसी तरह की ट्रिक आप सभी को दी जाती रहेंगी। फिलहाल के लिए थैंक यू वेरी मच। आप सभी का दिन शुभ हो। आप हमारे चैनल पर विजिट किया आप सभी ने, और वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आगे इसी तरह की Latest वीडियोज पाने के लिए। Thank you very much, bye bye.